जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है मरकुस की पत्री, उसका पहला अध्याय और उसका चालीसवां वचन। वचन कहता है, एक कोढ़ी उसके पास आया और उसके सम्मुख घुटने टेक कर उससे विनती करके कहने लगा, यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है। धन्यवाद पिता परमेश्वर इस वचन के लिए। परमेश्वर, आपका प्यार अद्भुत है। धन्यवाद। यहाँ पर हम उस कोढ़ी को देखते हैं जिसको समाज ने त्याग दिया। दोस्तों, जैसे मैंने आपको बताया कि मैं कुछ दिन पहले इसराइल गया था, कोढ़ियों की दशा वहां पर बहुत ही दयनीय है। 2000 साल पहले उस व्यवस्था के अनुसार, उस रीति के अनुसार, उस रीति रिवाज के अनुसार जब कोढ़ी वहां रहते थे तो उन्हें समाज के बाहर कर दिया जाता था। कोई उन्हें देख नहीं सकता था और कोढ़ियों को इजाज़त नहीं थी कि वो उनके पास आए, किसी के पास नहीं आ सकते थे। उनके घर वाले भी उन्हें खाना देते थे तो दूर से फेंक कर एक बचे हुए टुकड़ों की तरह, कोई प्यार, कोई सहारा उनका उनके पास नहीं था। समाज ने उन्हें उन्हें बिल्कुल अलग कर दिया था, बिल्कुल अलग। आप सोचिए, जब आपके जीवन में ऐसा पल आता है कि कोई आपसे प्यार नहीं करता है, जब आपके जीवन में ऐसा पल आता है कि कोई आपकी नहीं सुनता है, जब आपके जीवन में ऐसा पल आता है कि आपके अपने ही आपको नीचा दिखाने के लिए आपकी बेइज्जती करते हैं, जब आपके जीवन में ऐसा पल आता है तब आप उस परमेश्वर की ओर जाते हैं। ये कोढ़ी भी परमेश्वर के पास आया और देखिए, इसका विश्वास, इसका प्यार अद्भुत है। ये कहता है, ये जानता है कि यीशु मसीह सर्वस्व है, ये जानते हैं कि वो परमेश्वर का पुत्र है, ये कोढ़ी जानता है कि यीशु मसीह के पास वो शक्ति है कि वो उसे चंगा कर सकता है, लेकिन फिर भी कोढ़ी कहता है, यदि तू चाहे। हालेलुया। वो उसकी इच्छा पर आधारित है, उसकी इच्छा के अधीन हो गया कि तेरी इच्छा अगर है तो तू मुझे चंगा कर। उस रोग से जिस रोग की वजह से मैं समाज से दूर हो गया, उस रोग की वजह से जो मुझे हर पल सताता है, दर्द देता है, पूरी तरीके से मुझे क्षति क्षति कर देता है, लेकिन फिर भी मैं तेरी इच्छा को मानने देता हूं। मेरा दर्द, मेरे जख्म, मेरे घाव चाहे मुझे कितना ही तड़पाएं, चाहे मुझे कितना ही रुलाएं, चाहे मुझे कितना ही दर्द दे, लेकिन परमेश्वर तेरी इच्छा मेरे जीवन में सर्वमान्य है, तेरी इच्छा मेरे लिए सब कुछ है। अगर तू चाहे मेरे जीवन में तो सुख दे, अगर तू चाहे तो इस कोढ़ को दूर कर दे। धन्यवाद पिता परमेश्वर, हमारे जीवन में उसकी इच्छा ही सबसे बड़ी है।
क्योंकि Bible कहती है यिर्मयाह 29:11 कि मैं उन योजनाओं को जानता हूं मेरे बच्चे जो मैंने तेरे लिए रची हैं, क्योंकि वो योजनाएं हानि की नहीं है, लाभ की हैं। परमेश्वर की हर योजना लाभ की है हमारे जीवन के लिए। लेकिन यहाँ पर कोढ़ी कहता है मैं जानता हूँ तो मुझे चंगा कर सकता है। दोस्तों याद करिए गतसमनी का वो पल जब यीशु मसीह को स्वर्ग और धरती का अधिकार दिया गया था, जब उन्होंने अपने चेहरों के पैर, पैर धोए थे, लेकिन उसके बाद जब गतसमनी गए और वहां पर उन्होंने प्रार्थना की, हे पिता परमेश्वर तू महान है, तू अगर चाहे, तू अगर चाहे तो ये प्याला मेरे सामने से हट जाए, अगर नहीं तो तेरी इच्छा मेरे जीवन में मान्य है। देखिए किस तरीके से यीशु मसीह ने अपने आप को परमेश्वर की इच्छा के अधीन कर दिया। देखिए, देखिए वहां पर आप उस प्यार को हम जब देखेंगे, उस त्याग को हम जब देखेंगे, हम जानेंगे कि हमारा प्यार पिता के लिए क्या होना चाहिए। हम छोटी-छोटी दुख के, हम छोटी-छोटी परेशानियों से विचलित हो जाते हैं और, और चर्च में या पिता पर, परमेश्वर पर दोष लगाते हैं। लेकिन यहाँ देखिए वो कोढ़ी जिसको कोढ़ था, जिसको दर्द था, जो खाना नहीं खा पाता था, जो किस तरीके से जीता था एक कोढ़ी, लेकिन वो कहता है कि तेरी इच्छा, अगर तू चाहे तो मुझे चंगा कर दे। यीशु मसीह कहते हैं तू चाहे तो ये प्याला मेरे हाथ से निकल जाए। मेरे बच्चे, मेरे भाई, मेरी बहन, हमें भी हर पल यही कहना है, यदि तू चाहे तो मेरे जीवन में सुख आए, तू चाहे तो मैं अपने जीवन को तेरे अनुसार, यानी कि तू चाहे, तेरी इच्छा मेरे जीवन में पूरी हो। दोस्तों आइए उस सर्वशक्तिमान के हम अधीन हो जाएं, उसकी इच्छा के अधीन हो जाएं, उसकी मर्जी के अधीन हो जाए, उसके वचनों के अधीन हो जाए और पूरे मन से हम कहें कि यदि तू चाहे, जैसा तू चाहे मेरे जीवन में घटे, जो मैं चाहूं वो कभी ना घटे, क्योंकि तेरी इच्छा मेरे जीवन में सर्वमान्य है। धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर इस वचन के लिए, धन्यवाद देते हैं इस पल के लिए। सुनने वाले हर भाई बहन को परमेश्वर तेरी इस, तेरी इस शक्ति का एहसास दिलाते हैं, तेरे इस प्यार का हम परमेश्वर उनके जीवन में भरते हैं और हम परमेश्वर आपसे सहायता मांगते हैं कि तेरी ये बुद्धि, तेरा ये प्यार, तेरा ये त्याग, तेरी ये समझ हमारे जीवन में हमेशा काम करती रहे और हम अपने जीवन को तेरे अनुसार बिताएं, तेरी इच्छा के अनुग्रहित होकर, तेरी इच्छा के अधीन रहते हुए अपने जीवन में काम करें। धन्यवाद देते हैं यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। आमीन, आमीन, आमीन।